नमस्कार दोस्तों मैं आज फिर से स्वागत करता हूँ अपर चैन टेक्निकल आशिक में बढ़ते हैं एक तीसमें कोश्चन के तरफ write a program to display the months between two dates of a year ठीक है दो date देना है आपको कोई भी date और उसके बीच में जो भी month आएगा वो month को हम लोग को display कराना है ठीक है तो हम लोग ये program है जो मैंने बनाया है दो date का दो variable लिया यहाँ पर date कि यहाँ पर हम लोग display कराएंगे ठीक है तो यहाँ पर चलिए हम लोग इसको पेस्ट करते हैं और रन कराते हैं skill plus वाले window में तो date पहला date का value हम लोग देंगे 15 April 2019 ठीक है एंटर दूसरा date हम लोग देंगे आप कुछ भी date जाट सकते हैं तो उसके बीच में जो भी मन्त आएगा उसका वो display कराएगा दूसरा date हम लोग देते हैं चोदा मार्च मार में आर ठीक है तिन लेटर देना हम लोग को क्योंकि यह और एकल का यह date value हता यह date format तो यहाँ पर देख सकते हैं पंदर अप्री 2019 से 14 मार्च 2020 तक कितने मन्त है अप्रील का भी यहाँ पर ले लिया ठीक अप्रील माईज उन जुल आएगा सेप्तमर अक्टूबर नौमबर इस समच जन्वरी फर्वरी यहां फर्वरी तक यहाँ पर ले लिया ठीक जैसे कि यहाँ दो डेट है 10 मार्च बी 20 और 20 मार्च 20 तो इसके बीच में तो एक ही महिना मार्च वाला ही महिना है तो ओनली मार्च वाला महिना ही दिखाएगा यहाँ पर देख सकते हैं मार्च वाला महिना दिखाया ठीक है तो यह देख सकते हैं सिर्फ मार्च डेट वन डेट टू यह है और मार्च वाला महिना दिखा दिया जो यहां पर दिखा रिजल्ट आया तो मल यह फिर से दूसरा हम रन कराते हैं फिर से रन कराते हैं इस कोड को पहला डेट हम लोग देते हैं तीन जनवरी उनिस सो तेरानवे ठीक है तीन जनवरी उनिस सो तेरानवे हमने दिया दूसरा डेट दिया दूसरा डेट हम आज कर डेट देते हैं कोई भी डेट देते हैं पिछला कुछ डेट देते हैं उनिस मार्च दो हजार बीस हम देते हैं यहां पर तो यहां पर देख सक आप इसे hold करके लिख लें और run करा के देखें दे, ठीक है?